Hello everyone, स्वागत है आप सभी का आज के फैंटेसी प्रीव्यू में। मुकाबला है जीटी बनाम एमआई एंड खेला जाएगा द narendra modi stadium. आप सभी को हैप्पी होली एंड ये होगा एक पूरा रंग भरा गेम। विन प्रेडिक्शन इस गेम के लिए मुंबई इंडियंस बहुत ही ज्यादा पलड़ा भारी लग रहा है इनका इन कंपैरिजन टू जीटी, क्योंकि उनका बैलेंस पूरी तरीके से टूट चुका है with the one player exit. आप जानते हैं मैं किसकी बात कर रहा हूँ। अब ये लास्ट गेम होगा 50% इन्वेस्टमेंट, उसके बाद हम जा सकते हैं टुवर्ड्स रेगुलर। अब थोड़ी सी आइडिया आने लगी कि किस रोल में बैठ रहे हैं, कितने ओवर्स डाल रहे हैं, तो ये सब चीजों से आपको बड़ी वो हिंट्स मिल जाती हैं। स्मॉल लीग्स हम खेलेंगे ऑन MyMaster11 एंड आगे एक बड़ा गिव अवे जो मैं शेयर करूंगा। उसके अलावा mini GLs on my regular apps and opinion trading आप खेल सकते हैं अपने विन प्रेडिक्शंस का फायदा उठाने के लिए। सारे ऐप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जैसे मैंने कहा एक बड़ा सा गिव अवे है ऑन MyMaster11, हमारा Refer Code है वहां पे FCP, so ensure you don't forget to sign up. And कोई भी पेड प्राइम चैनल नहीं चलाते हम, जो है फ्री है। एंड दोनों जो लिंक्स है Twitter एंड टेलीग्राम के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वही से जुड़ेगा। एंड कंटेंट एंड तक देखिए, पसंद आए तो कमेंट जरूर करिए, शेयर जरूर करिए, ताकि ये जो वीडियो है और लोगों तक पहुंच पाए। अब वेदर रिपोर्ट की बात की जाए तो clear weather expected for this game, एक पूरा मुकाबला यहाँ पे देखने को मिलना चाहिए। एंड पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो वैसे तो यहाँ पे अच्छी बैटिंग पिचेस होती है, चेजिंग पिचेस होती है, बट एक जो ऑब्जर्वेशन है जो अलग है वो ये है कि बहुत मैसिव मूवमेंट शमी को मिला था लास्ट ईयर आईपीएल में अंडर लाइट्स, जो नाइट वाली गेम्स थी। अब अगर आपको नहीं याद है तो आप जाके हाईलाइट देख लीजिए शमी की उस बॉलिंग की लास्ट ईयर में। बट प्रॉब्लम क्या है इनके लिए, शमी इस बार अवेलेबल नहीं है, बट कुछ एक्सपोनेंट्स हैं इनके पास जो इस चीज का फायदा उठा सकते हैं। कौन हो सकते हैं वो प्लेयर्स, उसका हम डिस्कशन करेंगे आगे। अब चलते हैं एक्सपेक्टेड 11 की तरफ। उसके पहले अनसर्टेनिटी है सूर्य कुमार यादव पे एंड शमी है ruled out of the season almost. अब एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 की बात की जाए तो Wriddhiman Saha, Shubman Gill, Sai Sudharsan, Kane Williamson, David Miller, यहाँ तक इनके पास एक भी प्लेयर नहीं है जो बॉलिंग से एक भी बॉल या एक ओवर डाल पाए। साई सुदर्शन कभी कभार डाल लेते हैं बट वो बहुत ही एकदम रेयर चीज है। उसके बाद आई थिंक अजमत ओमरजाई को यहाँ पे खेलना चाहिए। वन बिटवीन अभिनव मनोहर और राहुल तेवतिया, अगर उनको एक्स्ट्रा ओवर्स वहां पे चाहिए। वन बिटवीन शाहरुख खान, विजय शंकर और स्पेंसर जॉनसन। स्पेंसर जॉनसन को खिलाना है तो फिर इनको एक बैटर यहाँ पे ड्रॉप करना पड़ेगा, क्योंकि ओमरजाई को ड्रॉप करेंगे तो बैलेंस पूरी तरीके से टूट जाएगा, तो फिर एक बैटर वहां पे कम हो जाएगा। उसके बाद Rashid Khan, one between Umesh and Kartik Tyagi and Mohit Sharma का लास्ट ईयर बहुत ही ब्रिलियंट रहा था, तो I am sure उनको साइड में जगह मिलेगी यहाँ पे। एमआई की बात की जाए तो Kishan and Rohit to start the attack, एक all India top order batting order है इनके पास। बट एक बात का ध्यान रखिए कि स्काई की अनसर्टेनिटी ऑन अवेलेबिलिटी है। टिम डेविड, मोहम्मद नबी, Piyush Chawla one between Coetzee and Thushara, Akash Madhwal जिनका एक लास्ट ईयर भी बहुत ब्रिलियंट रहा in the death, and Jasprit Bumrah. तो दोनों टीम से कुछ इंटरेस्टिंग डेथ बॉलर्स। एक बात का ध्यान रखिए, अगर स्काई नहीं भी अवेलेबल तो इजीली यहाँ पे एक चौथा फॉरेन बैटर फिट कर सकते हैं, मे बी डेविड ब्रूस वो स्लॉट में खेल जाए। तो ये हुई एक्सपेक्टेड 11 की बात। इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड चल रहा है माई मास्टर 11, कैसे खेलना है, आप ज्यादा लीग ज्वाइन करोगे आपकी रैंक वहां पे ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगी एंड लो कमीशन कॉन्टेस्ट है लीडिंग एप्स के कंपैरिजन में, तो आप वहां भी सेव करोगे प्लस यहाँ पे रैंक भी पाओगे। तो इंश्योर आप साइन अप करें, ऐप का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। अब चलते हैं गुजरात टाइटंस की टीम की तरफ एंड समझते हैं कौन होंगे उनके की प्लेयर्स, स्ट्रेंथ्स, वीकनेसेस। शुभमन गिल की बात की जाए तो अच्छे फॉर्म में आ रहे हैं, इंटरेस्टिंग मैचअप से कुछ उनके वर्सेस द ऑपोजिशन कैप्टन जो इनके एक्स कैप्टन एक्स कमांडर थे वो डिस्कस करेंगे आगे। बट वर्सेस एमआई नंबर्स बहुत अच्छे, 37 की एवरेज एंड एट अहमदाबाद 67 का एवरेज। बट कुछ इंटरेस्टिंग चीजें हैं जो मैं मैचअप सेक्शन में वहां डिस्कस करूंगा। रिद्धिमान साहा की बात की जाए तो 33 का एवरेज वर्सेस एमआई एंड सिर्फ 21 का एवरेज एट अहमदाबाद। थोड़ी सी इनकंसिस्टेंसी होती है इनके साथ as generally from the start shots के लिए जाते हैं, बट कीपिंग वैल्यू बहुत ज्यादा massive, one of the best keepers in India जैसे हम जानते हैं। साई सुदर्शन बहुत ही अच्छा रहा था इनका लास्ट ईयर। एक जो कंसर्न पॉइंट रहेगा वो वर्सेस एमआई कुछ खास कर नहीं पाए अब तक, 29 का एवरेज है एट अहमदाबाद, बहुत ही अच्छे नंबर, 6 मैचेस 281 रन एंड 56 का एवरेज। ज्यादा रिस्क नहीं लेते एट द स्टार्ट, थोड़ा बहुत रिस्क लेते हैं in comparison to Gill, but still a very stable batter. उसके बाद यहाँ पे केन विलियमसन बहुत ही अच्छे इनिंग पेसर है, स्टार्टिंग में थोड़ा समय लेते हैं एंड बहुत अच्छी फैंटेसी वैल्यू आपको इनके साथ देखने को मिलती है। रिस्क मीटर भी बहुत कम है क्योंकि स्टार्टिंग में अपना समय लेते हैं, तो वो हिसाब से उनका काम वहाँ बन सकता है एंड आपके लिए फैंटेसी वैल्यू वहाँ बन सकती है। तो ये हुई केन विलियमसन की बात। अब चलते हैं अगले प्लेयर की तरफ, डेविड मिलर। वापस एक बहुत ही इंटरेस्टिंग प्लेयर टू पिक यहाँ पे। 7 मैचेस 154 रन एंड 38 का average at Ahmedabad and versus MI 40 की एवरेज है इनकी, बहुत ही अच्छे नंबर्स, बट फॉर्म इनके लिए थोड़ा सा कंसर्न रहा है ऑफ लेट। बट याद रखिए कि वो जो मैचेस हुए थे वो हुए थे इन बांग्लादेश कंडीशंस, तो वो हिसाब से यहाँ पे बैटिंग कंडीशंस थोड़ी सी बेहतर होनी चाहिए। अजमतुल्ला ओमरजाई की बात की जाए तो ये पहला सीजन होगा इनका यहाँ एंड मे बी एक की रोल प्ले करेंगे for this team. Of course कुछ खास डेटा नहीं इनका, एज पहले खेले नहीं यहाँ पे एंड फॉर्म थोड़ा अप एंड डाउन रहा है इनका with the bat of late and even with the ball, but I think ये इनको स्टार्ट करना चाहिए फॉर this team. अभिनव मनोहर बहुत ही हाई रिस्क खेलते हैं बट बहुत ही अच्छी क्रिकेट खेलते हैं, स्पेशली डाउन द ग्राउंड. कभी कभार ऑफ स्पिन के सामने आउट हुए, डेटा भी यही चीज कहती है। स्ट्राइक रेट भी इनका अबाउट सिर्फ 120 अगेंस्ट ऑफ स्पिन, तो मे बी स्टार्टिंग में ऑफ स्पिनर दिख जाए इनके सामने। Versus MI 2 matches 44 run and at Ahmedabad जिस नंबर पे बैटिंग करते हैं 24 का एवरेज काफी ठीक ठाक।
Exchange22 पे लीडर बोर्ड चल रहा है जहां पे आप जीत सकते हो कुछ amazing cars, bikes and phones. तो इंश्योर आप साइन अप करें, ऐप का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। Exchange22 पे क्या करते हैं हम, सिंपली प्लेयर्स बाय या सेल करते हैं एंड उससे आप कमा सकते हो प्रॉफिट। यहाँ पे आपको पूरी टीम बनाने की जरूरत नहीं है, एक आध प्लेयर ही जो आपके मन का हो उनको आप ले सकते हैं। यहाँ पे ना है टीडीएस ना है जीएसटी, दोनों Exchange22 खुद ही भरता है आपके लिए। कुछ लोगों ने पूछा था कि टीडीएस यहाँ पे डिडक्ट हो रहा है, टीडीएस डिडक्ट होता है बट फिर वो लोग एक आध दिन में वापस आपके डिपॉजिट वॉलेट में उसको रिफंड कर देते हैं। शाहरुख खान की बात की जाए तो बहुत बड़े शॉट्स हैं इनके पास, specially against high pace, but कभी कभार वन शॉट टू मेनी हो जाता है इनका at the start and wrist spin के सामने इनको स्टार्ट करने में तकलीफें होती है, ये हमने लास्ट ईयर भी देखा है। And short pace balls at the body versus MI, एक मैच में 15 run and at Ahmedabad 3 match में सिर्फ 22 रन, 5 का एवरेज यहाँ पे। अब चलते हैं राशिद खान की तरफ एंड 5 नहीं 7 का एवरेज है। अब चलते हैं राशिद खान की तरफ versus MI, 14 matches 20 wickets and 107 run and at Ahmedabad 10 matches 14 wickets. ज्यादा इस प्लेयर को डिस्कस करने की जरूरत नहीं, आप इन्हें छोड़ोगे नहीं। सिर्फ एक जो पॉइंट ऑफ कंसर्न है इनके साथ एंड बुमराह के साथ, इस टाइप के बॉलर्स के साथ क्या होता है कि बैटर्स इनको खेल के निकालते हैं, आपको इकोनॉमी के पॉइंट्स दे जाएंगे, बट बहुत बार ऐसा होगा कि वो विकेट्स उन्हें मिलेंगी नहीं, तो फैंटेसी वैल्यू एक कंसर्न वहां पे रह जाती है। तो जीएल्स में आप मे बी इन पे रिस्क ले सकते हो, specially when bowling first. Umesh Yadav high pace and maybe उस रोल में जो मैं बात कर रहा था शमी वाले रोल में, उमेश और अजमतुल्ला उमरजाई उस स्लॉट्स में फिट इन हो जाए, अप फ्रंट वो मूवमेंट वो पा सकते हैं। तो मे बी पहले बॉलिंग करें तो इन पे एक नजर बनाए रखिए। वर्सेस एमआई 17 मैचेस में 15 विकेट्स एंड अहमदाबाद में एक मैच में कोई विकेट्स नहीं। मोहित शर्मा बहुत ही इंप्रेसिव नंबर्स, अब यहाँ पे क्रॉस नहीं लगा रहना चाहिए, यहाँ पे होना चाहिए द हैंड साइन और द टिक साइन, क्योंकि 19 मैचेस में 31 wickets and at Ahmedabad 7 matches में 20 विकेट्स, तो वो जो क्रॉस है ओवरऑल में उसे करिए इग्नोर, क्योंकि वहां पे होना चाहिए एक बहुत बड़ा टिक। तो ये हुई बात of the pace bowling of Gujarat. अब चलते हैं मुंबई की टीम की तरफ and we start with the ex captain Rohit Sharma. Eight match, four matches, 82 run and 20 का average versus Gujarat and at Ahmedabad 2 match में सिर्फ 10 रन। तो ये थोड़े से कंसर्निंग नंबर्स है एंड पिच भी अगर स्टार्टिंग में हेल्प हुई तो इन्हें वहां पे तकलीफें हो सकती है, तो इस बात का ध्यान रखिए। उसके अलावा अच्छे फॉर्म में बहुत ही अच्छे पुलर, तो I think अगर स्टार्टिंग में सेटल हुए तो एक अच्छी पारी यहाँ पे खेल सकते हैं। ईशान किशन की बात की जाए तो ज्यादा लेग साइड डोमिनेंट है, सेकंड बैटिंग में कभी कभार स्ट्रगल करते हैं, अंडर प्रेशर वहां पे विकेट दे जाते हैं। वाइल हमने वाइल इनका यहाँ पे डेटा पे आपको टिक दिख रहा है, वो मैं आपको समझा देता हूँ क्यों है, क्योंकि जब छोटी चीजें होती है तो वो उल्टा आके मार भी देते हैं, तो वो एक कैच 22 वाला सिचुएशन है। अगर आपको लग रहा है एक छोटी चीज होगी तो फिर ये बहुत अच्छे हो जाते हैं, वाइल अगर आपको लग रहा है एक बड़ा स्कोर वहां पे बनेगा तो then it might be a problem. So versus GT 3 matches में 70 रन एंड एक आध बार नॉट आउट रहे हैं, इसलिए एवरेज ज्यादा है। एंड एट अहमदाबाद वन मैच में थर्टीन रन। सो ओवरऑल एक अच्छी पिक, क्योंकि शाह के कंपैरिजन में ज्यादा ये इंटरनेशनल क्रिकेट रिसेंटली खेल चुके हैं। उसके अलावा है एंड यस आपको पता है कि इनका जो रिसेंट फॉर्म है वो है ही नहीं, क्योंकि ये ऑफ लेट जैन से ज्यादा रहे नहीं around the circuit D Y Patil के टूर्नामेंट के अलावा। तिलक वर्मा की बात की जाए तो बहुत ही अच्छे नंबर्स इनके, थ्री मैचेस रादर बहुत ही अच्छे करियर नंबर्स इनके, but versus GT three matches में सिर्फ 66 रन एंड 22 का average, one of the worst against any of the teams. बाकी टीम्स के अगेंस्ट काफी अच्छा किया इन्होंने। एंड एट अहमदाबाद टू मैचेस में 45 रन, बट मैंने यहाँ पे टिक क्यों किया क्योंकि मुझे लग रहा है कि इनसे ओवरऑल आपको फिर भी वैल्यू मिल सकती है एंड डोमेस्टिकली अच्छा करके आ रहे हैं, प्लस मे भी कुछ एक आध ओवर ऑफ स्पिन भी डाल जाए। Surya Kumar Yadav, not sure about his availability, but versus GT चार मैचेस में 200 रन, 66 का average and at Ahmedabad two matches में 84 रन। तो लेंगे तो आप आग बंद करे, करके ले लीजिएगा एंड मेरे लिए एक गुड वाइस कैप्टनसी चॉइस भी बनेंगे ये। Hardik Pandya of course versus Gujarat नहीं खेलेंगे and one of the top pace allrounders for India at Ahmedabad, now matches में 224 रन, 37 का एवरेज, पांच विकेट्स भी ले चुके हैं। ये होंगे एक top captaincy choice for this game and एक बहुत ही इंटरेस्टिंग मैचअप गिल के सामने जो हम डिस्कस करेंगे आगे। टिम डेविड रीसेंट फॉर्म इनका उबड़ खाबड़ रहा है ऐसा कह सकें तो, versus GT four matches 51 run, 17 का एवरेज एंड एट अहमदाबाद दो मैच में सिर्फ दो रन। पहले बैटिंग करेंगे तो वर्थ कंसिडरिंग, एल्स प्रॉब्लम क्या है, इतना लो आते हैं कि ज्यादा अपॉर्चुनिटी इन्हें मिलती नहीं। Mohammad Nabi of course not played versus GT और at Ahmedabad, but recent form बहुत ही ज्यादा अच्छा। अभी के लिए वहां पे क्रॉस इसलिए डाला हुआ है मैंने एज सामने आपको दिख रहा है कि इस पिच पे कुछ खास स्पिन नहीं, एंड हमने देखा है कि जब राइट हैंडर्स होते हैं सामने तो इनके ओवर्स भी वहां पे कट जाते हैं, हेंस वो एक प्रॉब्लम पॉइंट है एंड बैटिंग की भी अपॉर्चुनिटी थोड़ी सी कम हो सकती है इनकी। पीयूष चावला लास्ट ईयर बहुत अच्छा करके आए हैं, थ्री मैचेस में five wickets versus GT and at Ahmedabad two matches में three wickets, definitely worth considering and second bowling में और भी इन्हें कंसिडर किया जाएगा। जेराल्ड कोएट्जिया, इस इन्हें मैं एक विकेट मशीन कहता हूँ, अंडर प्रेशर आके ये अपनी हाई पेस के साथ बैटर्स को रैटल करते हैं एंड प्लस इनके वेरिएशंस बहुत ही ज्यादा अच्छे, ऑफ कोर्स पहले नहीं खेले ये भी। आकाश मधवाल वापस एक बहुत ही impressive season, last year consistently death में इन्होंने डाला, but will be interesting to see कि ये साल वो रोल किसे दिया जाता है। थोड़े और सीनियर बॉलर्स हैं इनके अलावा जो आ गए हैं वापस इस टीम में, बट वर्सेस जीटी दो मैच में पांच wickets at Ahmedabad, one match में two wickets, based on the team combination decide करूंगा कि इन्हें लिया जाएगा या नहीं।
जसप्रीत बुमराह ऑफ कोर्स आप इनकी इनकी टीम आपको ले, आप जरूर लेंगे इन्हें आपकी टीम में। एंड एक मैच में जीरो विकेट्स वर्सेस जीटी, कुछ खास डेटा है नहीं यहाँ पे, तो इस पे ज्यादा रीड इन ना करिए। जैसे मैंने कहा कि कभी कभार जब बॉलिंग सेकंड अगर इनके ओवर्स जल्दी आ जाते हैं तो बैटर्स इन्हें प्ले आउट कर जाते हैं, बट उसके अलावा of course he is world class and you have to have him in the side. Matchups की बात की जाए तो रोहित शर्मा आउट हुए, उमेश यादव को पांच बार, स्ट्राइक रेट भी अच्छा है, so it will be a battle of evens ऐसा कह सके तो। Rohit Sharma versus Rashid 29 of 26 and यहाँ पे चार डिसमिसल है, सो लेट्स सी कि how that goes. But generally Rashid जब तक आते हैं तब तक रोहित का काम ऑलरेडी हो चुका होता है, एटलीस्ट फैंटेसी वैल्यू के हिसाब से आपको तब तक 30-40 रन मिल चुके होंगे। Hardik versus Rashid 27 of 37, 2 dismissals and Hardik आएंगे जब राशिद आएंगे, so this is a matchup to watch out for. And Shubman Gill versus Hardik Pandya, एक रन, पांच बॉल और तीन डिसमिसल, ये एक बहुत ही बड़ा मैचअप है एंड मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि हार्दिक आएंगे पावर प्ले में to make use of this matchup. But एक बात का ध्यान रखिए, ये जो डेटा है थोड़ा सा पुराना है, ये है 2020 एंड उसके पहले का, क्योंकि तब खेल रहे थे हार्दिक फॉर मुंबई एंड गिल खेल रहे थे फॉर कोलकाता। ऑब्वियसली गिल का भी गेम तब से बहुत डेवलप हो चुका है, बट दोनों एक ही कैंप में थे, तो डोंट बी सरप्राइज कि अगर एक दो ट्रिक्स वो एक दूसरे के बारे में जानते हो, हेंस इस बात का ध्यान रखिए। अब चलते हैं हमारी आज की फैंटेसी टीम। तो कीपिंग सेक्शन से जाऊंगा मैं with Ishan Kishan, of course Wriddhiman Saha भी एक बहुत अच्छी choice, definitely worth considering. In the batting section Shubman Gill, Rohit Sharma, Surya Kumar Yadav, ये तीन होंगे मेरे स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक्स। केन विलियमसन जिस तरीके की बैटिंग करते हैं, मैं अभी के लिए उन्हें बैक कर रहा हूँ, आज आपको फैंटेसी वैल्यू अच्छी मिल सकती है उनसे। एंड तिलक वर्मा भी यहाँ से एक अच्छी पिक बन सकते हैं। ऑलराउंडर्स की बात की जाए तो हार्दिक पांड्या, अजमतुल्लाह उमरजाई ये होंगे मेरे दो स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक्स। उसके अलावा डिसाइड करेंगे based on the toss and the pitch. And bowling section में से जसप्रीत बुमराह एंड राशिद खान ये होंगे मेरे straight forward picks. Mohit Sharma specially bowling first, else Gerald Coetzee भी एक अच्छी चॉइस है। अब मैं क्या चेंजेस कर सकता हूँ इन दिस टीम, क्योंकि मे बी मैं फाइनल टीम ना दे पाऊँ, तो अभी बता देता हूँ आपको। एक अच्छी पिक होंगे साई सुदर्शन, स्पेशली अगर अच्छी बैटिंग पिच हो। Same for David Miller, Tim David if is batting first. Kane Williamson पे आप रिस्क ले सकते हो of dropping if is batting second, क्योंकि अगर एक बड़ी चेज हो तो वहां पे उन्हें तकलीफें हो सकती है, तो बड़ी चेज में मैं बैक करूंगा डेविड मिलर को वहां पे, तो वो एक स्लॉट चेंज हो सकता है। उसके अलावा आप रिस्क ले सकते हो Rohit Sharma based on his data in Gujarat, तो इस बात का ध्यान रखिए। उसके अलावा बॉलिंग सेक्शन में से कौन सी पिक्स है worth considering, Piyush Chawla if bowling second, Mohit Sharma if is not bowling first, maybe उन पे वहां पे मैं रिस्क ले सकता हूँ।
and Gerald Coetzee दोनों सिनेरियोज में बहुत ही इंपैक्टफुल बन सकते हैं। तो ये है एक्सपेक्टेड चेंजेस। उसके अलावा कोशिश जरूर करूंगा मैं, मैं कि टेलीग्राम पे भी आपको फाइनल चेंजेस दे पाऊं। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो करेंटली मैं जाऊंगा विद हार्दिक एज कैप्टन, क्योंकि ऑफ कोर्स मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं उनसे allround value. And vice captaincy के लिए मैं जाऊंगा with Rashid if he is bowling second, otherwise मैं जाऊंगा with Azmatullah Omarzai if GT is bowling first, क्योंकि उनसे भी ऑलराउंड वैल्यू वहां पे आपको मिल सकती है। तो ये अभी के लिए मेरी टीम। उसके अलावा जो भी चेंजेस होंगे वो मैं आपको बता दूंगा on Telegram. Ensure that you tune in there. And अब चलते हैं आज के जीएल ऑप्शंस की तरफ। तो जीएल ऑप्शंस की बात की जाए, low select dark horse pick David Miller आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, क्यों डेटा भी आप देख चुके हो। Gerald Coetzee, Nuwan Thushara, whoever specially is bowling first, gut feel pick. Coetzee तो दोनों सिनेरियोज में ही dangerous. And high select dropless bomb Shubman Gill, जो आपने मैचअप देखा हार्दिक के सामने, अगर अपफ्रंट कोई भी हेल्प हुई स्पेशली व्हेन बैटिंग फर्स्ट, तो वहां पे ये बिल्कुल मैचअप प्ले में आ सकता है। बट ऑफकोर्स ये जीएल के लिए स्मॉल लीग में जिस तरीके की बैटिंग करते हैं शुभमन, ज्यादातर आपको 30-40 रन देके जाते हैं। Batting first bowling second Rashid and Gill, and batting second bowling first Bumrah and Mohit अच्छी choices. And of course in both scenarios क्योंकि आपको ऑलराउंड वैल्यू मिल रही है, हार्दिक पांड्या एक अच्छी चॉइस बनेंगे। तो ये रही हमारी आज की जीएल ऑप्शंस। एंड आप सोच रहे होंगे कि जीएल ऑप्शंस तो है, बट जीएल ऑप्शंस का इस्तेमाल कहाँ करें? तो जीएल ऑप्शंस आप यूज कर सकते हो in the Indian T twenty league series leader board जो चल रहा है माई मास्टर 11। यहाँ पे क्या है, इन्वेस्टमेंट बेस पे नहीं है, यहाँ पे बेस्ड है ऑन आप सीरीज में कितनी वहां पे टीम्स लगाते हो। 47 रुपीज की इनकी ग्रैंड लीग है, जो भी आपकी बेस्ट टीम होगी उनके पॉइंट्स गिने जाएंगे यहाँ पे in this 47 rupees contest. And सिर्फ 75,000 स्पॉट्स है, तो कंपटीशन भी बहुत ज्यादा नहीं है। प्लस आप यहाँ पे बोनस भी यूज कर सकते हो जैसे आप साइन अप करोगे with the link in the description of this video, तो यहाँ पे भी आप जीत सकते हो from that league in itself. Plus आपको लीडर बोर्ड में भी आपका रैंकिंग यहाँ पे आ जाएगा। तो इंश्योर कि आप पार्टिसिपेट करें, बहुत ही सिंपल है। एंड जितनी ज्यादा टीम्स आप बनाएंगे उतने आपके चांसेस बढ़ेंगे। बट इंश्योर कि आप एक एक टीम से हर मैच में बिल्कुल ज्वाइन करिए, ताकि इनकेस आप क्लोन करके मल्टीपल टीम्स ना बना पाए, क्योंकि लॉन्ग रेस है एंड बहुत सारे मैचेस हैं, इवेंचुअली आप कवर अप कर लोगे। तो ये रहा आज का प्रीव्यू। आई होप आप सभी को पसंद आया हो। Remember to join us at the rate fantasy cric pro on Twitter and Telegram for the final teams and updates. जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in and thank you so much for all your support.